कौनिमा के दिन आप शाम को प्रदोष काल के समय साड़े चार वजे से छे वजे के बीच में एक लोटा पानी उसमें पांच बेल पत रखकर एक कमल गट्टा डालकर भगवान चंदरेश्वर महादेव के नाम से भगवान शंकर को चड़ा दीजिए आपकी जो कामना वो कामन करकर चड़ा विंती करें चंदरेश्वर महादेव को करो करो कुणिमा के दिन चावल का एक आखा दाना आखा दाना जानते हो पूरा खंडी चावल नहीं कितना चावल एक दाना चावल शंकर भगवान के श्विलिंग पर समर्पित करिए एक बेल पत्र जिसका डंडी का और हो जहां से चावल चड़ाया है उस चावल के ऊपर अपनी कामना करकर रख दीजिए और चंद्र मौली भगवान का समर्पित करकर शिव जी पर एक लोटा पानी एक जल पात्र समर्पित करो कलस से जल चड़ा दीजिए नैनों में वो जल लगा कर अपनी कामना करकर वापिस घर को आईए अगली पूर्णिमा आएगी जो कामना करी है मेरा चंद्र मौली भोले ना तो सब्तों न करें आपने सुनी लिया होगा पहला उपाय कामना पूर्टी के लिए हैं आपकी कैसी भी कामना हो कोई भी समस्या हो तो आप पूर्णिमा के दिन यह उपाय कर सकते हैं आपको कारे में सफलता मिलीगी आपको पोनिमा के दिन प्रदोस्त काल मतलब साम के समय साड़ी चार से छे बजे के बीच एक लोटा जल लेना है उसमें पांच बेल पत्र डाल लें साथ में एक कमल गट्टा डाल कर सिबलिंग के पास चले जाएं और चंद्रेश्वर महादेब का नाम लेकर वह जल सिबलिंग पर च चावल एक बेल पत्र और एक लोटा जल लेना है पहले आपको सिबलिंग पर एक चावल चड़ाना है चावल टूटा हुआ नहीं होना चाहिए फिर अपनी कामना करके एक बेल पत्र चावल के ऊपर चड़ाएं और बेल पत्र एस पर का चड़ाएं को उसकी डंडी का मुख अपनी तरफ हो और चंद्रमूली भगवान का नाम लेकर अपनी कामना करना है अपनी कामना करने के बाद फिर एक लोटा जल उस चामल और बेल पत्र के ऊपर दीरे-दीरे समर्पित करना है महादेबा पर करपा करेंगे आपकी सारी कामना है पूरी पचड़ा कर दूद हुए उसका फेन जो निकले उसका चमच में लेकर घुदने में पांच गान तर साथ दिन तक मल कर दो और जिसकी कि नस्चों होगी दाकर बोगवार बाइपस करना पढ़ेगा उसके लिए एक लिए विदान है हम आसा करते हैं आपको उपाय समझ आ गए होंगे यदि उपाय में कोई भी समझ से आए तो आप कमेंट करकर पूछ सकते हैं ऐसी ही वीडियो देखनेवा सुनने के लिए हमारे साथ बने रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर करें